आखिर क्यों सुप्रीम कोर्ट के जाने माने वकील को अचानक इतनी इमरजेंसी में प्रेस कॉन्फ्रेंस रखनी पड़ी, आइए देखते हैं।
ये सब गतिविधियां आर एस एस और बी जे पी ने कराई हैं, अमित शाह साहब ने कराई हैं, खट्टर साहब ने कराई हैं, मणिपुर के चीफ मिनिस्टर ने कराई हैं। ये जो बोलने की, और इसी वजह से प्रधानमंत्री खामोश क्यों हैं? बोलते ही चोरी पकड़ी जाएगी, इसीलिए खामोश हैं। चोर हमेशा बचता है और आप जैसे लोग अब हैं कोई, अब जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कभी मोदी जी ने कर ली तो ऐसा तो नहीं होगा ना कि आप में से कुछ लोग भी वहां ना हो। आपसे डर के मोदी जी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे हैं, वरना जो ये इनकी क्रिमिनल मीडिया है उनके साथ तो ये कभी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं। तो आप लोगों को भी बहुत बहुत मुबारकबाद है, आप लोगों की वजह से, आप लोगों की वजह से मोदी जैसे व्यक्ति सब कुछ लाखों करोड़ रुपए खर्च करने के बाद ये मीडिया मैनेजमेंट का, फिर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से डरते हैं, मणिपुर के मामले में बोलने से डरते हैं, बेरोजगारी के मामले में बोलने से डरते हैं, चाइना के मामले में बोलने से डरते हैं, किसी भी मामले से बोलने में डरते हैं, तो वो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की वजह से है। उसके लिए मैं आप लोगों को मुबारकबाद भी देना चाहता हूँ।
इनके साथी अधिवक्ता ने क्या कहा, आइए वो भी आपको दिखाते हैं।
भारत के इतिहास में ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, supremecourt के जजेस को ओपनली गाली दी जाए। मणिपुर का मसला जिस तरह से चल रहा है और जिस तरह से चीफ साहब के खिलाफ मतलब लगातार इनका जो जो तनखैया कीड़े हैं इनके I T cell के, वो लगातार टर टर जो मचा रहे हैं, वो सारी चीजें अगर आप देखें तो ऐसा माहौल कभी नहीं था। लेकिन बावजूद उसके मैं धन्यवाद देना चाहता हूं चीफ साहब को कि supremecourt थोड़ा सा इस समय निश्चित रूप से निडर होकर काम कर रही है। आप इनकी बेहयाई, इनकी बेशर्मी और इनका दुस्साहस देखिए आप, वो क्यों कर पा रहे हैं? क्योंकि सरकार उन्हें हर तरह से प्रोटेक्ट कर रही है, सरकार उन्हें बचा रही है कि पुलिस वाले या अधिकारी जिनके कौन करेगा कार्रवाई, आप किससे अप्रोच करेंगे? पुलिस से। अगर पुलिस के नीचे एस एच ओ काम नहीं करता है, कुछ करता तो आप ऊपर डी सी पी के पास जाओगे, फिर ऊपर कमिश्नर के पास जाओगे, यही तो है ना तरीका। नहीं होगा तो then अदालत में जाओगे। लेकिन इसी लेवल पर जब इनको प्रोटेक्ट कर रही है सरकार और इन्हें यह है कि भाई हमारा कुछ होना तो है नहीं, बिगड़ना तो है नहीं, इसलिए कार्रवाई नहीं कर रहे। अन्यथा supremecourt की इतनी झाड़ के बाद उन्हें काम करना चाहिए। हां, मैं इतना जरूर कह सकता हूं कि अगर supremecourt के इतना कहने पर भी काम नहीं करे तो supremecourt को एक बड़ा सख्त कदम एक बार उठा लेना चाहिए। पचास सौ जो अधिकारी हैं ना, जो कंटेम्प्ट पड़ी, पचास सौ अधिकारियों की फीत उतार के एक बार खुंटी पर टांग दे तो बाकी सारे के सारे अपने आप ठीक हो जाएंगे। ये स्टेप अभी supremecourt उठा नहीं रही है।
अन्यथा हाई कोर्ट और supremecourt जिस दिन ये कदम उठा लेगी कि जो ये लोग अदालत की बात नहीं माने, कंटेम्प्ट कर रहे हैं, इनको नौकरी पर रहना का कुछ नहीं, तत्काल प्रभाव से ना बर्खास्त, supremecourt को कोर्ट को पावर है। जिस दिन ये कर देगी और ये सौ डेढ़ सौ पचास सौ लोगों के खिलाफ ये कार्रवाई अधिकारियों के अपने आप सीधे हो जाएंगे, अपने आप काम करने लगेंगे। इस कदम की जरूरत है।
जिस देश में हमारे चीफ जस्टिस स्वतंत्र नहीं है, हमारी प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू स्वतंत्र नहीं है, क्या अभी भी आपको लगता है इस इंडिपेंडेंस डे पर हमें स्वतंत्रता दिवस मनाना चाहिए?